मनेंद्र गढ़ पुलिस ने शादी से महज एक दिन पहले दुशकर्म के जुर्म में दूले को मंडप से गिरफतार कर आरोपी को जेल भेज दिया है आरोपी की 20 अप्रेल को पौणी चिर्मरी क्षेतर में 12 जाने वाली थी मामला मनेंद्र गढ़ थाने के ग्राम पंचायद बौरी डान का है जहां आरोपी की मंडप में हल्दी रस्म चल रही थी इतने में मनेंद्र गढ़ पुलिस ने पहुँचकर हल्दी लगे दूले को गिरफतार कर हवालात में भेज दिया आरोपी पर अपनी भावी की नाबालिक छोटी बेहन से दुशकर्म करने का आरोप है पीडिता ने सुयम धाने पहुँचकर इसकी शिकायत की थी बताया जाता है कि आरोपी नाबालिक को शादी का जहांसा दे कर दुशकर्म करता रहा वहीं एक बार पकड़े जाने के बाद दोनों परिवार के बीच ये सहमती बनी थी कि पीडिता के बालेग होने के बाद दोनों की शादी कराई जाएगी वहीं कुछ दिन बीच जाने के बाद आरोपी के परिजनों ने उसकी शादी अन्य दूसरी लड़की से तैय कर दी जिसकी शादी कल 20 अप्रेल को होनी थी जिसकी जानकारी मिलते ही पीडिता ने मनेंदरगर्ध थाने पहुँच कर शिकायत दर्ज कर आई पीडिता की शिकायत पर मनेंदरगर्ध पोलिस ने आरोपी को गिरफ़तार कर न्याय क्रिमान पर भेज दिया है उसी रोस में लड़की के द्वारा थाना में मनेंदरगर्ध में आकर सिकायत दर्ज किया गया कि लड़के के पक्षव लड़का जो है वो दोनों दूसरे जगा साधी कर रहे हैं कर गए तो उसी बात को लेकर कि जब पुलिस जाच की तो उसमें पता चला कि लड़की के अगर लड़के की शादी हो जाती तो दो जिन्दगियां तबाह हो जाती एक वो जिसके साथ गलत काम किया और दूसरी वो जिसके साथ शादी होने वाली थी पिडिता ने शिकायत दर्ज करवा कर अपने आपको तो इनसाफ दिलवाया वही दूसरी लड़की की जिन्दगी खराब होने से भी बचा ली कोरिया से सुरजीत रहना की रिपोर्ट हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद